तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग 12th class के उर्दू का जो चैप्टर नंबर 3 है, जिसका नाम है Baz Purane Lafzon Ki Nayi Tahqiq, इतना लंबा चौड़ा, इस चैप्टर का सारा Objective और सारा Subjective क्वेश्चन करने वाले हैं। ध्यान में रखिएगा कि ये जो चैप्टर है ये एक मजमून है और इस चैप्टर के जो राइटर है मुसन्निफ़ वो है Sayyed Suleman Nadvi. इस चैप्टर को मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, अगर आप लोग नहीं पढ़े हैं तो ज़रूर पढ़ लीजिएगा। इसके पहले वाले वीडियो में ही ये चैप्टर मैं आप लोग को कंप्लीट कराई थी। अगर आप लोग चैप्टर पढ़े रहेंगे तो आज के इस वीडियो में मैं जितना भी Objective और Subjective क्वेश्चन कराने वाली हूँ उन सभी क्वेश्चन का आंसर आप लोग खुद से दे पाएंगे। ठीक है, तो ज़रूरी है कि आप लोग पढ़ लिया करें पहले चैप्टर और तब क्वेश्चन आंसर करें। चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और टोटल सोल्यूशन कर लेते हैं, मतलब कि इस चैप्टर का, चैप्टर नंबर 3 का सारा Objective और Subjective क्वेश्चन कर लेते हैं। तो अभी कभी आप लोग शेयर कर दें, लाइक कर दें वीडियो को, और अगर आप लोग चैनल पर नए आए हुए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि मेरी रोज आने वाली ऑल वीडियो और ऑल लाइव क्लास का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। So without any delay let's go to start.
So finally जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है चैप्टर का नाम Baz Purane Lafzon Ki Nayi Tahqiq और इसके राइटर कौन है, Sayyed Suleman Nadvi. याद रखिएगा चैप्टर के साथ राइटर का नाम याद रखना मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि Objective में पूछ देता है, इसमें तो कोई शक ही नहीं है। तो चलिए सबसे पहले तो Objective क्वेश्चन है, मारूजी सवालात मा जवाबात, यानी कि Objective क्वेश्चन के साथ उसका आंसर भी आप लोगों को मिलेगा। सबसे पहला सवाल आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर है कि भूख तोड़ने की इस्तिलाह क्या है। एकदम हलवा क्वेश्चन, चैप्टर पढ़े हैं तो सारे क्वेश्चन का आंसर आप लोग यूं चुटकियों में दे सकते हैं, आप लोग के लिए बाएं हाथ का खेल होगा। तो भूख तोड़ने की इस्तिलाह मैं आप लोग को बताई हूँ, नाश्ता को कहते हैं, यानी कि option number B is the right answer. इसमें अलिफ बे जीम दाल करके दिया है, आप लोग ए बी सी डी करके समझ सकते हैं। तो option number B is the right answer, नाश्ता हो जाएगा। नाश्ता को भूख तोड़ने की इस्तिलाह माना गया है। दूसरा सवाल कि अरबी में नाश्ता को क्या कहते हैं, तो अरबी में नाश्ता को मैं आप लोग को बता चुकी हूँ, फतूर कहते हैं। इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। Option number A is the right answer. Next question on the screen है, यानी कि तीसरा सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर है कि फतूर के मानी बताइए। फतूर का मतलब होता है तोड़ने के, यानी कि इसका भी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुर्खी से क्या मुराद है? सुर्खी से मुराद यानी कि उन्वान, टाइटल, इसका भी ऑप्शन ए हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, next question on the screen, अगला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर, अहदी। ये जो अहदी है ना, सिर्फ अलिफ के ऊपर ज़बर है, इसका मतलब बताना है, इसका मानी क्या होता है। अहदी का मानी बताइए। तो इस अहदी का मानी होता है काहिल। सिर्फ अलिफ के ऊपर ज़बर रहे तो इसको पढ़ते हैं हम लोग अहदी, तो इस अहदी का मतलब होता है काहिल, इसका भी ऑप्शन ए होगा। क्या बात है, सभी क्वेश्चन का ए ही क्यों हो रहा है। अच्छा, अगला क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि अहदी के मानी बताइए। ये वाला जो अहदी था, ये वाला अहदी, इस पर सिर्फ अलिफ के ऊपर ज़बर था, लेकिन ये वाला जो अहदी है इस पर अलिफ के ऊपर भी ज़बर है और हे के ऊपर भी ज़बर है, यानी कि इसको अहदी पढ़ा जाएगा। इसको पढ़ा जा रहा था अहदी, इसको पढ़ा जाएगा अहदी, ठीक है। तो इस अहदी का मतलब होता है एक, पढ़ा चुकी हूँ मैं आप लोगों को, जानते होंगे, तो इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा एक, इसका भी ऑप्शन ए हो गया। आगे बढ़ते हैं, सातवां क्वेश्चन देखते हैं, कहीं इसका भी ए ना हो जाए। कलई खोलने के मानी बताइए। कलई खोलना का मानी होता है ऐब जाहिर करना, यानी कि गलती को दिखा देना, इसका भी ए। क्या बात है, सभी क्वेश्चन का ए ही आंसर हो रहा है, कोई बात नहीं है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एट, कलई प्रेरणा के मानी ऐब छुपाना, यानी कि गलती को छुपाना। <laughs> ओ my God, इसका भी ए, अलिफ, ऐब छुपाना। अब सवाल नंबर नाइन है कि शिबली नोमानी की सीरत की किताब सीरतुन नबी को किसने मुकम्मल किया? तो इसका जवाब ए नहीं होगा, अब यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, Sayyed Suleman Nadvi. फाइनली अब जाकर सी आया है, नहीं तो सभी क्वेश्चन का answer A A, option A A हो रहा था, इसका सी हो जाएगा, Sayyed Suleman Nadvi. आगे बढ़ते हैं, दसवां क्वेश्चन है कि Sayyed Suleman Nadvi कब पैदा हुए? Sayyed Suleman Nadvi की पैदाइश हुई थी बाईस नवंबर अठारह सौ चौरासी। Option number C is the right answer, बाईस नवंबर उन्नीस सौ उन्नीस सौ सॉरी अठारह सौ चौरासी। आगे बढ़ते हैं, ग्यारह नंबर क्वेश्चन कि Sayyed Suleman Nadvi कहाँ पैदा हुए? तो इनकी पैदाइश हुई थी दसना नालंदा में, यानी कि ना, नालंदा ज़िला के दसना में, एक जो कि मर्दुमखेज बस्ती था दसना, तो वहाँ पर option number C is the right answer. Next question on the screen, Syed Suleman Nadvi के वालिद का क्या नाम था? तो उनके वालिद का नाम था, पिताजी का नाम था हकीम सैयद अबुल हसन, ये भी मैं आप लोग को पढ़ा चुकी हूँ। ऑप्शन नंबर ए सही जवाब हो जाएगा। तेरह नंबर सवाल कि Sayyed Suleman Nadvi ने कहाँ से आलमियत की, मतलब Sayyed Suleman Nadvi कहाँ से आलमियत की, कहाँ से आलिम हुए थे, वो शिक्षा कहाँ से लिए थे? तो option number B is the right answer, Darul Uloom Nadwatul Ulama. यहाँ से इस तरह से भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि दारुल उलूम नदवतुल उलमा का ताल्लुक किससे है। ऑप्शन में दिया रहेगा Sayyed Suleman Nadvi, उसको भी आप लोगों को टिक कर देना है। दोनों तरह से क्वेश्चन घुमाकर किस तरह से भी पूछ सकता है, लेकिन जो इंटेलिजेंट स्टूडेंट है, जो पढ़े हैं, उनको पता रहेगा, तो किस तरह से भी किसी भी तरह जित जिस तरह मन चाहे उस तरह क्वेश्चन घुमाकर अगर पूछ देगा तो अपना माइंड का यूज़ करेंगे और एकदम सही आंसर टिक करके आएंगे। तो आप लोग अपने सेंस का यूज़ कीजिए, जिस तरह से भी क्वेश्चन घुमाकर पूछता है एकदम सही जवाब देकर आइएगा। अभी तो फाइनली आप लोग का एग्ज़ाम होने वाला नहीं है, लेकिन जब भी, भी हो एकदम सोच समझ कर आंसर देना है सारे Objective क्वेश्चन का। एक भी Objective क्वेश्चन आप लोगों को गलत टिक करके नहीं आना है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कि Sayyed Suleman Nadvi के अदबी उस्ताद कौन थे?
तो Sayyed Suleman Nadvi के अदबी उस्ताद थे Shibli Nomani, option number C, ये भी मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुकी हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन पंद्रह नंबर सवाल कि Sayyed Suleman Nadvi का इंतकाल कब हुआ? उनका इंतकाल हो गया था कितना? तेईस नवंबर उन्नीस सौ पचास नहीं, पचास नहीं, तेईस नवंबर उन्नीस सौ तिरपन। Option number D is the right answer, दाल। ठीक, यहाँ पर हो गया आप लोगों का Objective क्वेश्चन कंप्लीट। अब स्टार्ट हो रहा है आप लोगों का Subjective क्वेश्चन, और सबसे पहले हम लोग मुख्तसर तरीन सवालात करेंगे, यानी कि वेरी शॉर्ट टाइप, अति लघु उत्तरीय प्रश्न। सबसे पहला सवाल अति लघु उत्तरीय प्रश्न में कि भूख तोड़ने की इस्तिलाह क्या है? तो नाश्ता। Sayyed Suleman Nadvi कितने ज़ुबानों के माहिर थे? तो चार ज़ुबानों के माहिर थे। यहाँ पर क्या आंसर सही लिखा हुआ है? तो जी नहीं, Sayyed Suleman Nadvi वो खुद बोले हैं कि मैं सिर्फ दो ज़ुबानें जानता हूँ, एक पूरब की और एक पश्चिम की। तो यहाँ पर चार ज़ुबानें नहीं होगा, दो ज़ुबानें होगा। ठीक है, यहाँ पर जवाब गलत दे दिया गया है। आगे बढ़ते हैं, तीसरा सवाल कि अरबी में नाश्ता को क्या कहते हैं? अरबी में नाश्ता को कहते हैं फ़तूर। फ़तूर के मानी होता है तोड़ने के। लफ्ज़ निहार किन दो ज़ुबानों में इस्तेमाल होता है? तो ये जो निहार लफ्ज़ है ये फ़ारसी और हिंदी, फ़ारसी और हिंदुस्तानी ज़ुबानों में इस्तेमाल होता है। कलई किस ज़ुबान का लफ्ज़ है और इसके मानी क्या है? अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है कलई, जिसका मानी होता है रांगा। सुर्खी से क्या मुराद है? सुर्खी से मुराद है उन्वान, यानी कि टाइटल। अहदी और अहदी के फ़र्क को वाज़ह करें, यानी कि ये जो अलिफ के ऊपर ज़बर है ये वाले अहदी और ये वाले अहदी, तो इस अहदी का मतलब होता है सुस्त और काहिल, और ये वाले अहदी का मतलब होता है अकेला। ठीक है, कलई खोलना और कलई फेरना के मानी में फ़र्क क्या है? तो कलई खोलना का मानी होता है आप जाहिर कर देना, और कलई फेरना का मानी होता है ऐब को छुपा देना। आज तुम्हारी कलई खुलने वाली है, यानी कि आज तुम्हारा राज खुलने वाला है। और कलई फेरना मतलब कलई गलती को छुपा देना, जैसे कि दुकानों पर या फिर घर, घर का जो कलर होता है ना उड़ जाता है, घर दीवार जितने भी होते हैं उस पर धब्बा वगैरह लग जाता है, गंदा हो जाता है घर वगैरह, तो उस पर पेंट चढ़ा दी जाती है, एकदम चकाचक चमकीला बना दिया जाता है घर को पेंट करवा के, यानी कि कलई फेर कर ऐब को छुपा दिया जाता है। आगे बढ़ते हैं, कलई को अरबी और फ़ारसी में क्या कहते हैं? तो कलई को अरबी में लिसान और फ़ारसी में रांगा कहते हैं। पूरब और पश्चिम की ज़ुबानों से कौन से ज़ुबानें मुसन्निफ़ मुराद लेता है? तो पूरब की ज़ुबान से मुसन्निफ़ जो है ना, मुसन्निफ़ की मुराद अरबी ज़ुबान है और पश्चिम की ज़ुबान से मुराद अंग्रेज़ी है। मतलब पूरब और पश्चिम के ज़ुबान का अर्थ है पूरब मतलब अरबी, पश्चिम यानी कि अंग्रेज़ी। ठीक, अगला क्वेश्चन देखिए, मुख्तसर सवालात हैं, यानी कि अब शॉर्ट टाइप क्वेश्चन। पेट के लिए खानों में सबसे ज़्यादा ज़रूरी खाना कौन सा है? इसके मुताल्लिक़ Sayyed Suleman Nadvi के ख़यालात वाज़ेह कीजिए। तो पेट के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी खाना जो है ना कौन सा है, इस सिलसिले में मुख्तलिफ़ लोगों का जवाब मुख्तलिफ़ होगा, यानी कि अलग अलग लोगों का जवाब अलग अलग होगा, इसलिए कि सबों के तजर्बात व मुशाहदात खाने के सिलसिले में यकसा नहीं होते हैं। जहाँ तक Sayyed Suleman Nadvi की बात है तो इस सिलसिले में उनका ख्याल यह है कि पेट के लिए पेट के लिए खानों में सबसे ज़्यादा ज़रूरी खाना नाश्ता है। सुबह सवेरे पेट में कुछ खा लेने से दिन भर के लिए इत्मीनान इत्मीनान हो जाता है। तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो खानों में सबसे ज़्यादा ज़रूरी खाना है, अगर अलग अलग लोगों से पूछा जाएगा तो सभी लोग अलग अलग आंसर देंगे, लेकिन Sayyed Suleman Nadvi अपने हिसाब से बताए हैं, वो अपना आप बोल सकते हैं एक ख्याल पेश किए हैं कि पेट के लिए खानों में सबसे ज़्यादा ज़रूरी खाना नाश्ता है, क्योंकि सुबह सुबह उठकर हमारा जो पेट होता है खाली रहता है तो कुछ खाने के लिए चाहिए। अगला सवाल है कि कुल्लिया से क्या मुराद है, अरबी और हिंदुस्तानी ज़ुबानों में कैसे इस्तेमाल करते हैं। तो देखिए जवाब में लिखा हुआ है कि हमारे हिंदुस्तानी तहज़ीब में कुल्लिया और कौरमा आम खाना और रोज़मर्रा के इस्तेमाल में है। कुल्लिया के बज़ाहिर शक्ल तो अरबी है, लेकिन इसका मानी अरबी नहीं है। अरबी में इसकी शक्ल कल्लिया हो सकती है जो कुल्ली से बना है। कुल्ली फ़ेल है जिसके मानी भुनना है। इस तरह भुने हुए गोश्त को कुल्लिया कह सकते हैं। तो यहाँ पर ये इसका आंसर हो गया। आगे बढ़ते हैं, तीसरा सवाल देखते हैं। नए और पुराने नुक्ते निगाह से लफ्ज़ सुर्खी का जायज़ा लीजिए। आजकल ज़ुबान में एक लफ्ज़ सुर्खी राइज है जो मज़मून की सुर्खी के लिए इस्तेमाल होता है। सुर्खी लफ्ज़ सुर्ख का सिफत है और सुर्ख के मानी लाल रंग होता है। पहले ज़माने में मज़ामीन लिखने के दौरान मज़मून मज़ामीन के उन्वान को इम्तियाज़ पैदा करने के लिए सुर्ख रंग की स्याही से लिखते थे। नए दौर में जब छापा खाना ईजाद हुआ तो रफ्ता रफ्ता बाब या मज़मून की सुर्खी कहने लगे, ख्वाह आप इसको काले रंग की रोशनाई से क्यों न लिखें। तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि सुर्खी का मतलब होता है क्या, उन्वान यानी कि टाइटल। पहले के ज़माने में लोग लाल कलर से लिखा करते थे, अभी छापा खाना आ गया है, it means जो प्रिंटिंग मशीन है वो डायरेक्ट प्रिंट ही कर दे रही है, तो अब वो काले रंग से प्रिंट हो जा रहा है, तो आप उसको सुर्खी ना बोलकर उन्वान बोलते हैं। सुर्खी मतलब जो सुर्ख कलर का हो, लाल कलर का हो। आगे बढ़ते हैं, चार नंबर सवाल कि Baz Purane Lafzon Ki Nayi Tahqiq Sayyed Suleman Nadvi की किस किताब से माखूज़ है? तो वो है नक़ूस सुलेमानी से माखूज़ है। यानी कि Baz Purane Lafzon Ki Nayi Tahqiq जो है ना, ये कौन से किताब से लिया गया है, तो उसका नाम है नक़ूस सुलेमानी। पांचवा क्वेश्चन कि Sayyed Suleman Nadvi के उस्ताद गरामी का नाम बताइए। तो Sayyed Suleman Nadvi के उस्ताद ग्रामी का नाम शिबली नुमानी है। हमारी ज़ुबान में शोरबादार गोश्त को क्या कहते हैं? तो शोरबादार गोश्त को कहते हैं कलिया, जिसमें गोश्त के साथ कुछ तरकारी भी डाली गई हो, बल्कि गोश्त के साथ वाले उसी तरह तरकारी को कुल्लिया कहने लगे। यहाँ पर थोड़ा उर्दू में जो होता है ना प्रिंटिंग गलत हो जाती है, टाइपिंग भी गलत हो जाती है, तो यहाँ पर यही बोला जा रहा है कि हमारी ज़ुबान में शोरबादार गोश्त को क्या कहते हैं, कुल्लिया कहते हैं। हो गया आंसर। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, सवाल नंबर सात देखिए, Sayyed Suleman Nadvi की जाय पैदाइश दसना बिहार के किस ज़िले में है? तो Sayyed Suleman Nadvi की जाय पैदाइश दसना बिहार यानी कि दसना सूबा बिहार के नालंदा ज़िले में हुई थी। Sayyed Suleman Nadvi के पढ़ने लिखने का ख़ास मैदान क्या था? तो Sayyed Suleman Nadvi एक गैर मामूली जहन के मालिक थे। बेशतर उलूम के दरवाज़े उनके लिए खुले हुए थे, लेकिन उनके पढ़ने लिखने का ख़ास मैदान तारीख़ इस्लाम था। तारीख़ इस्लाम याद रखना है। अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है आप लोगों का तवील सवालात, यानी कि लॉन्ग टाइप क्वेश्चन। तो सबसे पहला सवाल कि हमारे खानों में नाश्ते की क्या अहमियत है? तो देखिए जवाब में लिखा हुआ है, और हाँ ये तवील सवालात है ना पाँच नंबर वाला, तो आप लोगों को थोड़ा इसको लॉन्ग ही लिखना होगा। अगर क्वेश्चन पूछे पाँच नंबर वाला तो पाँच नंबर वाला थोड़ा लंबा लिखा जाता है ताकि फुल मार्क्स टोटल का टोटल पाँच मार्क्स आप लोग को मिल जाए। चलिए जवाब देखते हैं। जवाब में लिखा हुआ है कि हमारे शब व रोज़ के खानों में नाश्ते की गैर मामूली अहमियत है। यह अलग बात है कि तहज़ीब के बदलते हुए अक़दार के नतीजे में मुख्तलिफ़ लोगों का तर्ज़ हयात और नशिस्त व बर्खास्त मुख्तलिफ़ हो गया है, जिसके नतीजे में खाने के औक़ात भी अपने अपने ज़ाती हालात के बुनियाद पर मुख्तलिफ़ हो गए हैं। तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि हमारे शब व रोज़ के खानों में नाश्ता की गैर मामूली अहमियत है। अलग अलग तहज़ीब के बदलते हुए अक़दार, मतलब क्या हुआ है, धीरे धीरे लोग जो है ना अपने खाने के समय को भी बदल दिए हैं और इस तरह मुख्तलिफ़ लोग अपने हिसाब से मुख्तलिफ़ टाइम बना लिए हैं कि हम इतना बजे खाएंगे, ये चीज़ खाएंगे, और उनके लिए अलग अलग हिसाब से, मतलब अलग अलग लोग जो है ना उनके लिए अपने हिसाब से खाने की ज़रूरत है। उनको बारह बजे का लंच पसंद होता है, नहीं तो रात का डिनर। कुछ लोग ऐसे हैं जिनको ब्रेकफास्ट ज़रूरी लगता है। तो इस तरह मुख्तलिफ़ लोग हैं और जिसके नतीजे में खाने के औक़ात भी अपने ज़ाती हालात की बुनियादी पर मुख्तलिफ़ हो गए हैं। इसके बावजूद लोगों की अक्सरियत उस इस बात की कायल है कि तमाम खानों में नाश्ते की अहमियत सबसे ज़्यादा है, यानी तमाम खानों में सबसे ज़्यादा ज़रूरी खाना नाश्ता ही है। जब आदमी रात भर सोता है, नींद की हालत में रात का खाया हुआ खाना अच्छी तरह तहलील हो जाता है। जब आदमी सुबह को नींद से बेदार होता है तो उसे शिद्दत से भूख का एहसास होता है। सही बात है। तो अलग अलग लोग जो है ना अलग अलग खाने को बढ़ावा देते हैं, लेकिन ज़्यादातर अगर वोटिंग की जाए तो ज़्यादातर लोगों का वोट यही आता है कि सभी खानों में सबसे ज़्यादा ज़रूरी जो खाना है वो नाश्ता है, क्योंकि रात भर हम लोग क्या सोए रहते हैं, खाना पच जाता है एकदम अच्छे तरीके से और सुबह पेट खाली हो जाता है, तो बड़ी शिद्दत के साथ भूख का एहसास होता है। और ऐसी हालत में कुछ भी नाश्ते की शक्ल में कुछ ग़िज़ा मिल जाने से पूरे दिन के लिए ढारस हो जाती है, मतलब पूरा दिन जो है ना, पूरे दिन की नैया पार लग जाती है। यह अजीब बात है कि नाश्तों के लिए दुनिया की अक्सर ज़ुबानों में भूख तोड़ने की इस्तिलाह राइज हो चुकी है। ये लंबा चौड़ा मैं पढ़ने वाली नहीं हूँ, क्योंकि अगर मैं इसको पढ़ूँगी ना तो वीडियो थोड़ा बहुत ही ज़्यादा लंबा हो जाएगा, तो मैं नहीं चाहती बहुत ही ज़्यादा लंबा हो। आगे बढ़ते हैं, दूसरे सवाल को देखते हैं। लफ्ज़ निहार मुँह फ़ारसी और हिंदुस्तानी ज़ुबान में कैसे एक दूसरे से मुतालिक है मुताल्लिक़ है, वाज़ा वजाहत कीजिए। तो यहाँ पर लफ्ज़ निहार मुँह, ये जो शब्द है निहार मुँह, ये फ़ारसी और हिंदुस्तानी ज़ुबान में कैसे एक दूसरे से संबंधित है, आप लोगों को वजाहत करना है, लंबा चौड़ा विस्तार से बताना है। पाँच नंबर वाला है तो विस्तार से तो बताना ही होगा। तो चलिए जवाब देख लेते हैं। जवाब में लिखा हुआ है कि लफ्ज़ निहार मुँह फ़ारसी और हिंदुस्तानी ज़ुबानों में लफ्ज़ मुश्तरक है और दोनों में इस लफ्ज़ से मुताल्लिक़ बहुत गहरा ताल्लुक़ है। निहार मुँह दरअसल लफ्ज़ निहार की सिफ़त है। यही लफ्ज़ हिंदुस्तानी ज़ुबानों में सुबह को भूखे पेट वालों के लिए राइज़ है। यह लफ्ज़ निहार मुँह बुनियादी तौर पर फ़ारसी का है, जो फ़ारसी से हिंदुस्तानी ज़ुबानों में ज़म होकर हिंदुस्तानी ज़ुबान का एक इस्तिलाह बन गया है। देखने की बात यह है कि ये यह फ़ारसी लफ्ज़ हिंदुस्तानी ज़ुबान से इस तरह मिल गया कि गोया अब यह हिंदुस्तानी लफ्ज़ ही है। मतलब ये फ़ारसी ज़ुबान का लफ्ज़ है निहार मुँह, लेकिन ये हिंदुस्तानी ज़ुबान से इस तरह मिल गया है कि ऐसा लग रहा है कि हिंदुस्तानी ज़ुबान का ही लफ्ज़ है। इसकी असलियत नहार है, ना नफ़ी के लिए, और हार का मानी होता है गज़ा, ये मैं आप लोग को पढ़ाई हूँ। और अगर बात करें नहार में तो ना नफ़ी के लिए, और ना मतलब नहीं, और हार मतलब गज़ा, यानी कि गज़ा भोजन को नहीं किया हुआ। तो इस तरह आप लोगों को लंबा चौड़ा पाँच नंबर वाला है तो लिख देना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तीसरा सवाल, मुख्तलिफ़ ज़ुबानों की रोशनी में लफ्ज़ क़ुलई का जायज़ा लीजिए। लफ्ज़ क़लई हिंदुस्तानी ज़ुबान का मशहूर लफ्ज़ है। देखिए आप लोग इसको क़लई भी पढ़ सकते हैं, क़ल्ले भी पढ़ सकते हैं, और बहुत सारे लोग तो इसको कुली भी पढ़ते हैं। तो देखिए इस लफ्ज़ क़लई की क़लई खोलने पर मालूम होता है कि इस लफ्ज़ को गरचा लिखते क़लई है, लेकिन बोलने की सतह पर इसकी इसके साथ नाइंसाफ़ी होती है, इसे कल्ली बोला जाता है। देखिए इसको भले ही लिखा जाता है कलई, लेकिन पढ़ा जाता है कल्ली। हिंदुस्तानी ज़ुबान में कलई के मानी सफ़ेदी और सफाई के हैं। इसी मकसद के पेश नज़र जब बर्तन की सफाई की जाती है तो उसे बर्तन पर कलई करना कहते हैं, और जब मकानों की सफाई कराई जाती है तो उसे मकानों पर कलई फेरना कहते हैं। ठीक है, तो ये मुख्तलिफ़ ज़ुबानों में लफ्ज़ कलई का जायज़ा लिया गया है, लंबा चौड़ा आप लोग इसको पढ़ सकते हैं। फ़िलहाल मैं अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ती हूँ। हाँ, क्वेश्चन नंबर फोर है कि Baz Purane Lafzon Ki Nayi Tahqiq के फ़वाइद अपनी ज़ुबान में लिखिए। Baz Purane Lafzon Ki Nayi Tahqiq ये जो मजमून है इसके फ़ायदे को आप लोगों को अपनी भाषा में लिखना है। जवाब में देखिए लिखा हुआ है कि एक मुहक्किक और माहिर लिसानियात की हैसियत से मौलाना Sayyed Suleman Nadvi की शख्सियत मोहताज तारुफ़ नहीं है, यानी कि Sayyed Suleman Nadvi किसी तारीफ़ के मोहताज नहीं है कि इनकी तारीफ़ की जाए। यूँ तो सैयद साहब यानी कि Sayyed Suleman Nadvi की तहकीक का ख़ास मैदान तारीख़ इस्लाम था और उनकी बेशतर तसानीफ़ भी इसी मौजू पर है, लेकिन Sayyed Suleman Nadvi एक कामयाब मुअर्रिख़ के अलावा एक माहिर लिसानियात भी थे। उर्दू, फ़ारसी और अंग्रेज़ी ज़ुबानों में कामिल महारत रखते थे, इसलिए पुराने लफ्ज़ों की नई तहकीक के मौजू पर उन्होंने एक किताब लिखी जिसका नाम नक़ूस सुलेमानी था। ज़ेर निसाब मज़मून बानुआन बाज़ पुराने लफ्ज़ों की नई तहकीक सैयद साहब की किताब नक़ूश सुलेमानी से माख़ूज़ है। याद रखिएगा, ये Objective में क्वेश्चन पूछ देता है कि बाज़ पुराने लफ्ज़ों की नई तहकीक किस किताब से ली गई है, उस किताब का नाम है नक़ूश सुलेमानी, जिस भी ऑप्शन में आप लोग को दिखाई दे टिक कर देना है, ठीक है। इसी इस तहकीकी मज़मून में मुसन्निफ़ ने किसी मखसूस लफ्ज़ के मानी को कई ज़ुबानों के अल्फाज से तकाबली मुआज़ना करते हुए मिसालों के ज़रिए वाज़ा किया है। लिसानियात और ज़ुबानों के इल्म में यह मज़मून नहायत कारामद और मुफीद है। इस मज़मून में ऐसे अल्फाज के असल मानी की भी वजाहत की गई है जो रोज़मर्रा की ज़ुबान में इस्तेमाल होते आ रहे हैं। तो इस तरह आप लोगों को लिख देना है। जितना लंबा चौड़ा लिखा है इतना लंबा चौड़ा आप लोग लिख भी सकते हैं, और अगर आप नहीं चाहते हैं लिखना इतना लंबा चौड़ा तो आप लोग इसको छोटा भी कर सकते हैं अपने हिसाब से, ठीक है। अब देखिए यहाँ से आप लोगों का स्टार्ट हो रहा है क़वायद। ये तो हो गया आप लोगों का Objective प्लस Subjective, ठीक है, Objective Subjective कंप्लीट हो गया। अब आप लोगों के बुक में जो है ना कवायद यानी कि ग्रामर से भी क्वेश्चन पूछता है, तो यहाँ से आप लोगों का स्टार्ट हो रहा है उर्दू ग्रामर का क्वेश्चन, उर्दू कवायद। सबसे पहला सवाल लिखा हुआ है कि दर्ज ज़ैल अल्फाज से दो दो मुहावरे बनाइए। पहला तो है आँख, तो आँख से दो मुहावरे बनाना है। तो देखिए आँख से दो मुहावरे बना दिया गया है। पहला है आँख दिखाना और दूसरा है आँखों का तारा होना। ये दो मुहावरे आप लोग जानते हैं, होता है रियल में। अब दूसरा लफ्ज़ है पानी। पानी से दो कौन सा मुहावरा बनेगा? तो देखिए यहाँ पर बन, पानी से दो मुहावरा बना दिया गया है। पहला है पानी पानी होना और दूसरा है पानी में आग लगाना, ठीक है। तीसरा जो शब्द है लफ्ज़ वो है कलई, कलई खोलना और कलई फेरना, ये दो मुहावरा बना दिया गया है। जान, जान छुड़ाना और जान पर आना, ये दो मुहावरा। छाती, छाती से दो मुहावरा बनाना है, छाती पीटना और छाती पर मूंग दिलना। एक मिनट, मूंग, अच्छा दिलना, यहाँ पर दाल दे दिया गलती से, छाती पर मूंग डालना, इस तरह हो सकता है। ये तो आज तक मैं मुहावरा सुनी नहीं हूँ, बट ये शायद वही लिखा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये हो गया पहला क्वेश्चन का आंसर। दूसरा सवाल देखते हैं, इसमें सिफत की तारीफ़ बयान कीजिए और उसकी किस्मों के नाम बताइए। इसमें सिफत किसे कहते हैं आप लोगों को बताना है और उसके टाइप्स को भी बताना है, कितने प्रकार है इसमें सिफत के। जवाब में लिखा हुआ है कि इसमें सिफत उस इस्म को कहते हैं जिससे किसी शख्स, चीज़ या जगह की अच्छाई, बुराई, हालत, कैफियत, रंग, तादाद और मकदार मालूम हो। जैसे गर्म पानी, नेक आदमी में गर्म और नेक सिफत है। देखिए सिंपल, इसमें सिफत समझिए, इसमें सिफत को इंग्लिश में कहते हैं हम लोग एडजेक्टिव। क्या कहते हैं? एडजेक्टिव। और हिंदी में कहते हैं विशेषण, यानी कि वह नाम जो किसी चीज़ की विशेषता को बताए, क्वालिटी को बताए, उसे ही कहते हैं हम लोग इसमें सिफत। जैसे कि इस ये जो शब्द था गरम पानी, तो गरम पानी में पानी की विशेषता को कौन बता रहा है? गरम, ये जो लफ्ज़ है गरम, इसी से तो पता चल रहा है कि पानी कैसा है, गरम है, यानी कि पानी की विशेषता पता चल रही है गरम से। तो इस गरम ये जो लफ्ज़ है ना, इसको क्या बोलेंगे आप लोग? सिफत बोलेंगे। नेक आदमी, आदमी कैसा है? तो नेक है, तो नेक आदमी की विशेषता पता चल रही है नेक से, इस नेक शब्द से, तो नेक क्या हो जाएगा? इसमें सिफत। तो उसी को इसमें सिफत कहते हैं जो कि जो इसम विशेषता को बताए। अब देखिए इसमें सिफत की सात किस्में दर्ज ज़ैल दी गई है। पहला है सिफत आर्जी, दूसरा है सिफत दायमी, तीसरा है सिफत ज़ाती, सिफत निस्बती, सिफत मकदारी, सिफत अददी और सिफत इस्तिफ़हामी।
तो ये था चैप्टर नंबर 3 का सारा Objective और सारा Subjective क्वेश्चन। I hope आप लोग को हर एक चीज़ समझ में आया होगा और लगभग क्वेश्चन का आंसर आप लोग जानते होंगे पहले से, क्योंकि आप लोग ऑलरेडी चैप्टर को पढ़े हैं। कोई भी कंफ्यूजन हो कमेंट में आप लोग पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आया तो भी कमेंट में लिख कर बताएं कि हाँ समझ में चीज़ें आ गई हैं, और वीडियो को लाइक कर दिया अगर समझ में आया है तो लाइक करें फटाफट, अभी तक लाइक नहीं किया है तो, और शेयर कर दे जितना ज़्यादा हो सके, लेकिन लाइक एक ही बार कीजिएगा, शेयर जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें। और उसके बाद से अगर आप लोग चैनल पर नए आए हुए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।